नमस्कार साथियों, Gyanbooster ComputerShala में मैं दीपक जायसवाल आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं, हम डॉक्यूमेंट्स बनाते हैं तो हमें बहुत सारी जानकारियां तालिका यानी कि टेबल में दर्शाने की ज़रूरत होती है। जैसे कि स्क्रीन पर आपको कुछ उदाहरण भी दिखाई दे रहे होंगे। ज़रूरत पड़ने पर वर्ड डॉक्यूमेंट में टेबल बनाने के हमारे पास छः तरीके हैं। आज के वीडियो में हम एक एक करके ये सारे तरीके सीखेंगे। साथ ही टेबल में data entry कैसे की जाती है और टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग कैसे की जाती है ये भी हम सीखेंगे। लेकिन इससे पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है, Gyanbooster ComputerShala चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल को भी एक्टिव कर लीजिए ताकि टेबल एडिटिंग के सारे पार्ट्स आपको समय पर मिल जाए। वीडियो अगर पसंद आ जाएगा तो लाइक और कमेंट के साथ शेयर तो आप खुद ही कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टेबल बनाने का सबसे पहला तरीका है इंसर्ट टैब में टेबल ग्रुप में हम जाएंगे तो यहाँ पर हमें सबसे पहला तरीका मिलेगा। यहाँ पर आप देखिए इंसर्ट टेबल वाले लोकेशन पे साइज़ दिखाई दे रहा है कि हम कितना बड़ा टेबल बनाना चाहते हैं। तो जितने भी सेल्स हम सेलेक्ट करेंगे उतने सेल्स को लेकर एक नया टेबल क्रिएट हो जाएगा। तो इस सेल में, इस टेबल में जितने भी कॉलम या रो हम चाहते हैं ले सकते हैं। जैसे मैं चाह रहा हूँ थ्री बाय टू का टेबल, तो देखिए ऊपर आपको दिखाई दे रहा है थ्री बाय टू टेबल, यानी कि तीन कॉलम और दो रोज़ की एक टेबल इंसर्ट हो जाएगी। और जैसे हम यहाँ पर सेलेक्ट कर रहे हैं वैसे ही आपको स्क्रीन पर वर्ड के पेज पर भी टेबल बनती हुई दिखाई दे रही है। ठीक है, तो जैसे भी टेबल हम चाह रहे हैं यहाँ पर क्लिक करेंगे तो एक टेबल हमारे सामने इंसर्ट हो जाएगी। इस टेबल में जितने भी बॉक्सेस दिखाई दे रहे हैं ये सारे छोटे-छोटे बॉक्सेस कहलाते हैं सेल्स। और अगर इन सेल्स को हमने एक के बाद एक क्रम से अगर रख दिया है तो ये पूरा का पूरा एक ग्रुप कहलाएगा रो, यानी कि पंक्ति। तो कितने रो हैं, एक दो तीन, जितने भी रो हम चाहें ले सकते हैं। ऐसे ही अगर इन सेल्स को एक के ऊपर एक रख दिया जाए तो बनेगा एक कॉलम। तो ये पहला कॉलम, ये दूसरा कॉलम, ये तीसरा कॉलम हो गया है। ठीक है, तो रो और कॉलम से मिलकर यहाँ पर एक टेबल तैयार हो गया है। मैक्सिमम यहाँ पर टेबल कितनी बड़ी बना सकते हैं, दस बाय आठ की टेबल। ठीक है, मतलब कि दस कॉलम और आठ रो से बनी एक टेबल हम यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये तो पहला तरीका हो गया टेबल बनाने का। टेबल बनाने का दूसरा तरीका है इंसर्ट टेबल। इंसर्ट टेबल मतलब पहले वाले तरीके से जब हमने, हमने टेबल बनाई थी तो यहाँ पर दस कॉलम और आठ रो ही ले पा रहे थे, लेकिन अगर इससे ज़्यादा कॉलम और रो चाहिए तो इंसर्ट टेबल में जाकर हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इंसर्ट टेबल पर हमने क्लिक किया तो एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स ओपन होगा और उसमें हमसे पूछा जा रहा है नंबर ऑफ़ कॉलम, मतलब कि कितने कॉलम हमें चाहिए। तो जितने भी हम कॉलम चाहते हैं उतने यहाँ पर हमने अप एरो या डाउन, डाउन एरो का यूज़ करके सिलेक्ट किया, या फिर डायरेक्ट हम चाहें तो टाइप भी कर सकते हैं। जैसे मुझे चाहिए फिफ्टीन कॉलम और नंबर ऑफ़ रोज़ यानी कि रो आपको कितनी चाहिए, मतलब कितनी पंक्तियाँ आपको चाहिए। तो जितनी भी पंक्तियाँ चाहिए उतनी हमने की और ओके।
तो जितने कॉलम और जितने रोज़ हमने लिए थे उतने ही कॉलम और उतने ही रोज़ को लेकर एक नई टेबल तैयार हो गई है। ठीक है, तो ये टेबल बनाने का दूसरा तरीका है। इसके बाद टेबल बनाने का तीसरा तरीका है ड्रॉ टेबल। ड्रॉ टेबल मतलब कभी-कभी हमें कुछ कॉम्प्लिकेटेड टेबल्स बनाने की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि मैं आपको बनाकर दिखाता हूँ। तो ड्रॉ टेबल हमने लिया तो हमारे माउस पॉइंटर के साथ में देखिए एक पेंसिल आ गई है और पेंसिल का यूज़ करके जैसे हमने पेंट ब्रश में किया था वैसे ही यहाँ पर भी हम ड्रॉ करेंगे। तो जैसा हम ड्रॉ करेंगे वैसी टेबल क्रिएट होने लग जाएगी। Insert table, draw table. अब कॉम्प्लिकेटेड टेबल का मतलब ये कि कुछ इस तरह की टेबल्स भी आपने देखी होंगी। ठीक है, तो ये बड़ी आसानी से हम ड्रॉ टेबल का यूज़ करके डिज़ाइन कर सकते हैं। इस पेंसिल को हटाना हो तो कीबोर्ड से एस्केप बटन दबा देंगे तो पेंसिल हट जाएगी। ठीक है, ये टेबल बनाने का अगला तरीका हो गया। इसके बाद नेक्स्ट है क्विक टेबल्स। क्विक टेबल्स का मतलब पहले से बनी बनाई रेडीमेड टेबल्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। अगर हमारी कोई ज़रूरत ऐसी है जो इन टेबल से ही कंप्लीट हो जाए तो इनका यूज़ हम कर सकते हैं। तो जो भी टेबल आपको चाहिए वो सिलेक्ट की तो पहले से बनी बनाई एक टेबल यहाँ पर आ जाएगी। अब इस टेबल में आपको जो भी एंट्री करना हो या जो भी डिटेल्स डालना हो वो हम यहाँ पर फिल कर सकते हैं। ठीक है, ये टेबल बनाने का एक तरीका और हो गया। इसके बाद अगला तरीका है इंसर्ट में टेबल में एक्सेल स्प्रेडशीट। एक्सेल स्प्रेडशीट मतलब microsoftword की तरह ही माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल एक सॉफ्टवेयर होता है, एम एस ऑफिस के पैकेज के अंडर ही ये भी आता है। और एक्सेल में हम तरह तरह के फॉर्मूले यूज़ करके बड़े बड़े कैलकुलेशन वाले काम बड़ी आसानी से कर सकते हैं, यानी कि उसमें कई सारे फॉर्मूले हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक्सेल स्प्रेडशीट पर क्लिक करते ही हमारे सामने एक एक्सेल की शीट इंसर्ट हो जाएगी। ठीक है, और इस शीट में भी हम यहाँ पर जानकारियाँ टाइप कर सकते हैं। ठीक है, इसको मैं फ़िलहाल क्लोज़ कर देता हूँ। इसके बाद अगर हमारे पास पहले से कोई डेटा है तो convert text to table option का यूज़ करके हम उसे टेबल में कन्वर्ट कर सकते हैं। मतलब ये कि जैसे मैं एक नई फाइल क्रिएट कर रहा हूँ, मतलब मेरे पास ये पहले से कोई डेटा है और इन इस डेटा को मैंने सेलेक्ट किया और इसको मैं चाहता हूँ कि टेबल में हम कन्वर्ट कर दें, तो टेबल में हमें मिलेगा कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल। देखिए पहले ये ऑप्शन बंद था, लेकिन जैसे मैंने तीन पैराग्राफ को सिलेक्ट कर लिया है तो ये ऑप्शन चालू हो गया है। तो कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल पर क्लिक करते ही हमारे सामने एक डायलॉग बॉक्स आएगा और इस डायलॉग बॉक्स में हमसे पूछेगा कि हमें इस डेटा को किस तरह से टेबल में इंसर्ट करना है। ठीक है, तो हमारे पास कई सारे तरीके हो सकते हैं। पैराग्राफ वाइज कर सकते हैं, अगर कॉमा लगाकर कुछ डेटा टाइप किया हुआ है तो कॉमा का यूज़ करके अलग-अलग सेल्स में यानी कि टेबल में इंसर्ट कर सकते हैं, या और भी ऑप्शंस हैं। तो फिलहाल हम पैराग्राफ सेलेक्ट कर रहे हैं और ओके। तो देखिए पूरा डेटा जो है तीन पैराग्राफ तीन अलग-अलग सेल्स में अलग-अलग रो में आ गया है, मतलब एक टेबल में इंसर्ट होकर आ गया है। ठीक है, मैं सिंपल सा कुछ डेटा एंट्री यहाँ पर कर रहा हूँ और उसको हम टेबल में कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, जैसे मैंने लिखा serial number tab student name tab class. ठीक है, सीरियल नंबर वन टैब, पहले स्टूडेंट का नाम है अजय, क्लास है उसकी सिक्स्थ, सेकंड स्टूडेंट का नाम है विजय, टैब टैब, और ये भी है सिक्स्थ क्लास में। ठीक है, ये हमने थोड़ा सा data entry यहाँ पर कर लिया है। अब इन सभी टेक्स्ट को, इस डेटा को सिलेक्ट करके इंसर्ट टैब में हम जाएंगे और कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल पर क्लिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पर नंबर ऑफ़ कॉलम में ऑटोमेटिक उसने चार कॉलम लिया हुआ है। हम जितने भी कॉलम में यहाँ पर लेना चाहें ले सकते हैं। तो मैंने इसे फ़िलहाल कर दिया तीन कॉलम में। नंबर ऑफ़ रोज़ में ऑटोमेटिक सिक्स आ चुका है। अब इसे हम कैसे सेपरेट करना चाह रहे हैं अलग अलग सेल्स में, मतलब टेबल में, तो टैब का हमने यूज़ किया था तो टैब यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं और ओके। तो देखिए serial number, student name, class, सारा डेटा अलग अलग कॉलम में आ चुका है। ठीक है, तो टेबल बनाने के लिए हमारे पास पांच तरीके हैं। सबसे पहला तरीका, यहाँ पर जितने भी सेल्स हम चाह रहे हैं उन उतने सेल्स को सिलेक्ट करेंगे तो उतने कॉलम और उतने ही रो की एक टेबल तैयार हो जाएगी। और मैक्सिमम यहाँ से टेबल कितनी बड़ी बनेगी, दस बाय आठ की, मतलब दस कॉलम और आठ रो की टेबल। अगर दस से ज़्यादा कॉलम और आठ से ज़्यादा रो चाहिए तो इंसर्ट टेबल का यूज़ कर लेंगे। कॉम्प्लिकेटेड टेबल बनाना हो तो ड्रॉ टेबल का यूज़ करेंगे। और पहले से अगर हमारा कोई डेटा सिंपल वर्ड की फाइल में सिंपली टाइप किया हुआ है तो उसे हम टेबल में कन्वर्ट कर सकते हैं convert text to table option का यूज़ करके। क्विक टेबल में पहले से बने बनाए कुछ टेबल्स के फॉर्मेट हमें मिल जाएंगे, डायरेक्ट उसको इंसर्ट करके उसमें data entry हम कर सकते हैं। और एक्सेल की फ़ाइल को भी हम यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं ताकि एक्सेल के फॉर्मूले भी यूज़ किए जा सकें। चलिए अब हम टेबल में data entry करके देखते हैं। तो मैं टेबल में जाकर एक टेबल सेलेक्ट करूँगा। मुझे चाहिए सीरियल नंबर, स्टूडेंट नेम और एड्रेस, और मुझे कुछ स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड बनाना है। तो जितने भी कॉलम और रो की मुझे ज़रूरत है मैंने यहाँ से सेलेक्ट किया। ठीक है, तो मेरे सामने एक टेबल इंसर्ट हो गई है। अब सबसे पहले मुझे चाहिए सीरियल नंबर, तो मैंने टाइप किया। अब सीरियल नंबर के बाद मुझे चाहिए स्टूडेंट नेम। तो अगले सेल में जाने के लिए मेरे पास दो तरीके हैं, या तो कीबोर्ड से चार एरो की, तो एरो की का यूज़ करूँगा तो राइट लेफ्ट अप डाउन से मैं दाएं बाएं या ऊपर नीचे जा सकता हूँ, या फिर बेस्ट तरीका है कीबोर्ड से टैब बटन। तो मैंने टैब किया तो सीधा हम आ चुके हैं अगले सेल में। अब जनरली हमें टैब का यूज़ करने की ज़रूरत पड़ेगी, उसका रीज़न क्या है मैं आपको आगे बताऊंगा। ठीक है, अब टाइप करते हैं स्टूडेंट नेम टैब और एड्रेस। टैब करेंगे तो डायरेक्ट अगले रो में फर्स्ट सेल में चला जाएगा। ठीक है, सीरियल नंबर में हम डालेंगे फर्स्ट, टैब करेंगे तो अगले सेल में आ गए। स्टूडेंट नेम हमने टाइप किया अजय, टैब टैब, ठीक है, serial number two, tab Vijay, tab tab. ठीक है, तो इस तरह से टैब का यूज़ करके हम एक सेल से कूद कर दूसरे सेल में जा सकते हैं। तो टैब क्या करेगा, एक एक सेल आगे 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 लेकर जाएगा, यानी कि टैब टैब टैब, और शिफ्ट टैब आपको एक एक सेल पीछे लेकर जाएगा, मतलब शिफ्ट के साथ टैब टैब टैब, यानी कि एक एक सेल पीछे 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 पीछे। ठीक है, तो जितना भी हम टैब से आगे या शिफ्ट टैब से पीछे जाना चाहें जा सकते हैं, ताकि डाटा की एडिटिंग हम कर सकें। अब टैब में और चार एरो की में फ़र्क मैंने आ, मैं आपको बताने जा रहा हूँ। जैसे टैब पर मैं क्लिक कर रहा हूँ, टैब बटन दबा रहा हूँ, तो सीधा हम अगले सेल में चले जाते हैं और अगले सेल में जो डेटा है, जो टेक्स्ट है, उसको पूरा सेलेक्ट कर लिया जाता है। ठीक है, टैब टैब, ठीक है, टैब से मैं आगे पीछे अगर जा रहा हूँ तो अगले सेल का डेटा सेलेक्ट हो जाता है। लेकिन अगर चार एरो की का यूज़ करूँगा तो मुझे बहुत मेहनत करना पड़ेगी अगले सेल तक जाने के लिए और डेटा सेलेक्ट नहीं होगा। तो अगर सेलेक्ट करने की ज़रूरत भी हो तो हम टैब या शिफ्ट टैब का यूज़ करके कर सकते हैं, ताकि डायरेक्ट हम एडिटिंग कर सकें। ठीक है, तो टैब और शिफ्ट टैब और चार एरो की दोनों में फ़र्क आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो ये तो हमने data entry की। अब आगे कुछ एंट्रीज हम और कर लेते हैं। ठीक है, तो पांच एंट्री हमने कर ली। अगर मुझे आगे और भी कुछ एंट्रीज करना है तो मुझे और भी कुछ रोज़ की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसके लिए आ, मुझे नई रो इंसर्ट करने के लिए मेरे पास तरीके बहुत सारे हैं, लेकिन सबसे बेस्ट तरीका फ़िलहाल यहाँ पर है टैब। तो आखिरी सेल में हमारा कर्सर होना चाहिए और जैसे हम टैब करेंगे तो अपने आप एक नया रो इंसर्ट हो जाएगा। अब मैं एक नई एंट्री और कर सकता हूँ और टैब करूँगा तो फिर से एक नई रो आ जाएगी। मतलब ये कि जितनी बार हम टैब करेंगे लास्ट सेल से उतने नए रो इंसर्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो एक नया रो इंसर्ट करने का ये बेस्ट तरीका है। अब जो data entry हमने की है उस data entry में फॉर्मेटिंग भी करने की ज़रूरत पड़ती है। फॉर्मेटिंग मतलब कि जैसे हेडिंग है तो हेडिंग थोड़ी सी डिफरेंट दिखना चाहिए, बोल्ड, इटालिक, अंडरलाइन, कलर वगैरह ये सारे हमने होम टैब के दौरान सीखे थे, तो वो सारी फॉर्मेटिंग हम यहाँ पर भी कर सकते हैं। कुछ छोटी छोटी चीज़ें मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। जैसे मुझे चाहिए हेडिंग थोड़ी सी डिफरेंट दिखे, तो मैंने सेलेक्ट किया। अब सेलेक्ट करने के भी बहुत सारे तरीके हमने इससे पहले सीखे थे पिछले वीडियोस में, उनके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ठीक है, तो सिंपली हम टेक्स्ट को माउस पॉइंटर से सेलेक्ट कर रहे हैं, तो जितना मैं चाह रहा हूँ उतना टेक्स्ट यानी कि उतने सेल सेलेक्ट किए। अब फ़ॉन्ट मुझे कौन से चाहिए वो फ़ॉन्ट मैंने सेलेक्ट किए, बोल्ड, इटालिक, अंडरलाइन, फ़ॉन्ट का साइज़, जितने भी ऑप्शंस हम यहाँ पर यूज़ करना चाहें कर सकते हैं। ठीक है, मैं चाह रहा हूँ कि जैसे संजय की फ़ीस अभी तक आई नहीं है तो मैंने संजय को HIGHLIGHT: करना चाह रहा हूँ, तो सिलेक्टेड टूल लेकर हमने सेलेक्ट कर लिया और अगर मैं चाहूँ तो शेडिंग कर सकता हूँ। ठीक है, इसके अलावा जितना भी हम चाह रहे हैं उतना टेक्स्ट सेलेक्ट किया। जैसे मैं पूरा टेक्स्ट चाह रहा हूँ तो सेलेक्ट करके मैं चाहता हूँ कि सारा राइट में या लेफ़्ट में या सेंटर में अरेंज हो जाए, तो मैं कर सकता हूँ। फ़ॉन्ट का साइज़ छोटा या बड़ा मैं करना चाहूँ तो कर सकता हूँ। ठीक है, बोल्ड, इटालिक, अंडरलाइन, जो भी ऑप्शन हमें लेना हो यहाँ पर फॉर्मेटिंग के हम यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, सबसे ऊपर आपको एक प्लस हैंडल दिखाई दे रहा है। प्लस हैंडल के दो उपयोग हम कर सकते हैं यहाँ पर। पहला तो ये कि जैसे अभी तक मैं सेलेक्ट कर रहा था तो जितने सेल्स में चाह रहा हूँ उतना सेलेक्ट मैं कर सकता हूँ, लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि पूरा का पूरा टेबल हम सेलेक्ट कर लें तो पूरा पूरा टेबल सेलेक्ट करने के लिए पहला तरीका सेल्स में एक एक सेल को हम सेलेक्ट करते जा रहे हैं जहाँ तक भी चाहते हैं, लेकिन इसमें बहुत मेहनत लग रही है। तो बजाय इतनी मेहनत करने के मेरे पास सीधा तरीका है, प्लस हैंडल पर मैं क्लिक कर दूंगा तो एक बार में ही पूरी टेबल सेलेक्ट हो जाएगी। ठीक है, ये पहला उपयोग है। प्लस हैंडल का दूसरा उपयोग है, प्लस पर क्लिक करके इसको हमें ड्रैग करना है तो हम टेबल को उठाकर कहीं और भी शिफ्ट कर सकते हैं जहाँ पर भी हम चाहें। ठीक है, ये देखिए प्लस हैंडल से हम टेबल को एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पर शिफ्ट कर सकते हैं। इसके बाद मैं कुछ रोज़ को डिलीट कर देता हूँ, राइट क्लिक और डिलीट। ठीक है, ये तो पहला हो गया प्लस हैंडल। उसके बाद राइट हैंड साइड पर एक छोटा सा पॉइंट आपको दिखाई दे रहा है। इस पॉइंट को पकड़कर अगर आपने ड्रैग किया तो टेबल का साइज़ ज़रूरत के हिसाब से हम छोटा या बड़ा कर सकते हैं। ठीक है, ये देखिए टेबल का साइज़ बड़ा हो गया है। सभी रो और सभी कॉलम अपने आप एक जैसे साइज़ में आ गए हैं। ठीक है, ये हो गया। ठीक है, तो प्लस हैंडल का मतलब टेबल को सेलेक्ट कर लीजिए, पूरी टेबल को, या फिर टेबल को उठाकर कहीं और शिफ्ट कर दीजिए। और दूसरी तरफ जो एक छोटा सा हैंडल दिखाई दे रहा है, इससे हम टेबल का साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं, जिसके द्वारा सारे कॉलम और रो का साइज़ एक जैसा हो जाएगा। ठीक है, तो ये तो हमने टेबल में कुछ data entry की, और data entry के साथ में अलग-अलग रो या कॉलम में हम या सेल्स में हम अलग-अलग फॉर्मेटिंग करना चाहें, मतलब कि bold, italic, underline, left, right, centre, margin वगैरह वगैरह, जो भी हम फॉर्मेटिंग के ऑप्शन यूज़ करना चाहें कर सकते हैं। तो साथियों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगले पार्ट्स में हम डिज़ाइन टैब और लेआउट टैब के बारे में बात करेंगे, जिसमें हम टेबल की एडिटिंग करना सीखेंगे। इसके बाद भी टेबल में हम बहुत सारे काम करने वाले हैं, जिसका नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाएगा। धन्यवाद।